नमस्कार, आज हम 3 अगस्त 2020 के current affairs डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ SUBSCRIBE कीजिए। वीडियो के लास्ट में हम एक क्विज़ करते हैं, आप भी उसे अटेम्प्ट कीजिए। आज का फर्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश परमाणु ऊर्जा का उत्पादन करने वाला अरब वर्ल्ड का पहला देश बन गया है? इसका सही आंसर है option C, UAE. United Arab Emirates, जो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये पर्शियन गल्फ, इधर ओमान और इधर Saudi Arabia. Barakah nuclear power plant की जो पहली यूनिट थी वह ऑपरेशनल हो गई है और इसके बाद ही अरब वर्ल्ड का यूएई पहला कंट्री बन गई है जिसने प्रोड्यूस किया है न्यूक्लियर एनर्जी को। ये जो प्लांट है यह अल दफरा रीजन में लगाया गया है अबू धाबी के। यह जो प्लांट है वह साउथ कोरियन टेक्नोलॉजी पर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में केंद्रीय संचार मंत्री ने भारत एयर फाइबर सर्विसेज का उद्घाटन किया है? In which state union minister of communication has inaugurated Bharat air fibre service? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, महाराष्ट्र। संजय धोत्रे जो कि यूनियन मिनिस्टर हैं स्टेट फॉर कम्युनिकेशन, जिन्होंने इनॉग्रेट किया है भारत एयर फाइबर सर्विसेज जो कि महाराष्ट्र में, और महाराष्ट्र के दो डिस्ट्रिक्ट हैं अकोला और वसीम डिस्ट्रिक्ट। यहाँ पर ये क्या करेंगे, यह वायरलेस इंटरनेट कनेक्शन प्रोवाइड किए जाएंगे और ये बीएसएनएल जो है वह यह सर्विस प्रोवाइड करेगी। और कुछ हम रिवीजन करते हैं महाराष्ट्र के बारे में। रोपैक्स सर्विस जो कि बहुचा ढाका से लेकर मांडवा तक चलाई गई थी, यह एक वाटर ट्रांसपोर्ट सर्विसेज प्रोजेक्ट है जो कि eastern water front development project के अंतर्गत आता है। मतलब ये एक फेरी सर्विसेज थी। वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट कॉन्वेलेसेंट प्लाज्मा थेरेपी का जो ट्रायल प्रोजेक्ट है वह लॉन्च किया गया था महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा, जिसका नाम था प्लेटिना। अगला, महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने औरंगाबाद जो एयरपोर्ट है उसका नाम बदलकर छत्रपति संभाजी महाराज रख दिया था। और कुछ और देखते हैं रिवीजन महाराष्ट्र में। लोनार लेक जो कि महाराष्ट्र में स्थित है, जो कि आज से पचास हज़ार साल पहले एक मेट्रॉइड के अर्थ से टकराने के बाद बनी थी। इसका जो कलर है वह भी चेंज हो गया था, जिस जो कि पिंक हो गया। और आषाढ़ी एकादशी यह एक फेस्टिवल है जो कि महाराष्ट्र में सेलिब्रेट किया जाता है और महाराष्ट्र के जो चीफ मिनिस्टर है, अगला रिवीजन मतलब क्वेश्चन, महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया एक नया डेटा सेंटर जिसका नाम है Yotta N M one data centre, जो कि मुंबई के पास ही लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आड़ी पेरुक्कु महोत्सव समाचारों में है, यह किस राज्य में मनाया जाता है? आड़ी पेरुक्कु फेस्टिवल यह तमिलनाडु में मनाया जाता है।
आडी परेकू, जिसका दूसरा नाम है आडी मानसून फेस्टिवल, यह तमिलनाडु की में सेलिब्रेट किया जाता है। यह अठारह दिन का एक सेलिब्रेट हो, सेलिब्रेशन होता है जो कि मतलब मिड जुलाई से लेकर मिड अगस्त के बीच में सेलिब्रेट किया जाता है। इसमें जो वाटर लाइफ सस्टेनिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जहाँ से वाटर मिलता है, उनको ट्रिब्यूट मतलब सम्मान दिया जाता है, इसलिए यह फेस्टिवल मनाया जाता है। मेन जो रीज़न होता है यह कावेरी रिवर को धन्यवाद करने के लिए यह फेस्टिवल मनाया जाता है तमिलनाडु के द्वारा। कावेरी रिवर के बारे में जानते हैं थोड़ा सा कि यह सोर्स कहाँ से है इसका। यह कर्नाटका का जो वेस्टर्न घाट है वहाँ पर ब्रह्मगिरी हिल्स है, वहाँ से यह रिवर निकलती है। इसकी ट्रिब्यूटरी के बारे में देखते हैं। अर्कावती, हेमावती, लक्ष्मणा, तीर्था, शिमसा, काविनी और हरंगिनी जो कि इसकी ट्रिब्यूटरी है। और ड्रेनेज बेसिन देख लेते हैं कहाँ कहाँ से ये फ्लो होती है। कर्नाटका, तमिलनाडु और फिर उसके बाद ईस्टर्न घाट में होते हुए बे ऑफ बंगाल में चली जाती है। लेकिन बे ऑफ बंगाल में जाने से पहले इसके माउथ पर यह एक डेल्टा बनाती है जिसका नाम है गार्डन ऑफ सदर्न इंडिया। और आपने सुना ही होगा गोदावरी और कावेरी रिवर इंटरलिंकिंग इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट के बारे में, ये दोनों का इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट था। अब हम कुछ रिवीजन करते हैं तमिलनाडु के बारे में। तमिलनाडु की एक गर्ल थी जिसका नाम था एम नेत्रा, ठीक है। इसे United Nation Association for Development and Peace के द्वारा गुडविल एम्बेसडर बनाया गया था फॉर द पुअर्स। और कुछ और रिवीजन करते हैं। तमिलनाडु की जो food safety and drug administration है, एडमिनिस्ट्रेशन ने जो टेंपल के जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं उनको बोला कि आप ना फसाई से फूड भोग सर्टिफिकेट प्राप्त करो, ठीक है। भोग की फुल फॉर्म है blissful hygiene offering to God. ये एक सर्टिफिकेट है भोग जो कि फसाई के द्वारा दिया जाता है। इसमें क्या होता है, जो भोग जो प्रसाद होता है जो भगवान और भक्तों को दिया जाता है उसकी क्वालिटी को इंश्योर करने के लिए यह सर्टिफिकेट दिया जाता है। तमिलनाडु गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि जो एक डिस्ट्रिक्ट है नागापट्टनम, इसको बाइफर्केशन मतलब तोड़ के वह एक नया डिस्ट्रिक्ट बनाया है इसमें, जिसका नाम है माइलादुतरई, जो कि तमिलनाडु का अड़तीसवां डिस्ट्रिक्ट है। तमिलनाडु ने टॉप किया है स्टेट में जो कि participation in the Poshan Abhiyan of government, government का जो पार्टिसिपेशन है पोषण अभियान जो स्कीम थी उसमें इसने टॉप किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बेदो नेविगेशन सैटेलाइट समाचारों में है, यह किस देश से संबंधित है, मतलब ये किस देश की नेविगेशन सैटेलाइट है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, यह चाइना की नेविगेशन सैटेलाइट है।
चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग जिन्होंने कमीशन की है, मतलब मतलब आधारित तरीके से इसका शुरुआत की है बाइदो नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम की। ठीक है, आइए इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं सैटेलाइट सिस्टम के बारे में। यह चाइना का नेविगेशन सिस्टम है जो कि मतलब 10 मीटर तक की जो डिस्टेंस होती है उसकी एक्यूरेसी के बारे में, मतलब एक्यूरेसी सटीक इन्फॉर्मेशन देगा, जबकि जीपीएस जो है वह सिर्फ 2.2 मीटर तक ही एक्यूरेट पोजीशन की इन्फॉर्मेशन देता है। चाइना ने इसे स्टार्ट किया था इस प्रोजेक्ट को उन्नीस सौ चौरानवे में, जब इसने ये पहली बार इस सैटेलाइट को, जो नेविगेशन सिस्टम सैटेलाइट है, इसको स्टार्ट किया था, तब यह चाइना के अंदर ही सर्विस प्रोवाइड करती थी। उसके बाद जो इसका सेकंड था, जो सेकंड फेज था 2012 के आसपास, आप एक बार चेक कर लेना, तब इसने साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया में नेविगेशन सैटेलाइट नेविगेशन की जो इन्फॉर्मेशन है वह मदद कराई थी कि नेविगेशन की इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई गई थी। और जब अब इसका लास्ट सैटेलाइट लॉन्च हुई है जो कि पूरे वर्ल्ड को जीपीएस कवरेज मिल सकेगा इसकी हेल्प से। नेविगेशन सिस्टम के बारे में जानते हैं कुछ दूसरी कंट्रीज़ के कौन-कौन से नेविगेशन सिस्टम है, जैसे ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम जो कि यूएसए का है, ठीक है, और रशिया का कौन सा है ग्लोनास, और यूरोपियन यूनियन का गैलीलियो, इंडिया का जो है वह है NavIC, navigation with Indian constellation, और इसका दूसरा नाम एक और भी है I R N S S, मतलब नेविक को ही दूसरे नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा देश की एकमात्र नदी है जिसके लिए, निम्नलिखित में से कौन सी देश की एकमात्र नदी है जिसके लिए भारत सरकार द्वारा ई प्रवाह एनवायरमेंटल फ्लो तय किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए गंगा। ठीक है, गवर्नमेंट के द्वारा एनवायरमेंटल फ्लो जो है वह गंगा रिवर के लिए अनाउंस किया गया है। ठीक है, आइए कुछ और न्यूज़ जानते हैं कि अभी न्यूज़ में यह एनवायरमेंटल फ्लो न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि अभी उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने सेंटर को बोला है कि वह एटलीस्ट सिक्स रिवर्स को जो है एनवायरमेंटल फ्लो से मतलब उसका चेंज करना चाहते हैं ताकि पोल्यूशन की वजह, पोल्यूशन से बच सकें वो रिवर्स, जैसे सरयू, हिंडन, रामगंगा, बेतवा, घाघरा और राप्ती रिवर। कुछ रिवीजन करते हैं यूपी के बारे में, ठीक है, और एक्चुअली यूपी के बारे में नहीं है ये, नेशनल मतलब उसी मिनिस्ट्री से रिलेटेड है। ठीक है, national mission for clean Ganga जो कि मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति और national institute of urban affairs के अंदर आती है, जिन्होंने ऑर्गेनाइज किया था आइडाथॉन। आइडाथॉन के अंदर एक जो थीम थी वह यह थी कि future of river management to explore how the COVID nineteen crisis can shape the management strategy. मतलब जो national mission for clean Ganga जो स्टार्ट किया गया था आइडाथॉन, उसके अंदर इस चीज़ पर बात की गई कि रिवर मैनेजमेंट का भविष्य कैसा हो और कोविड नाइन्टीन की वजह से जो पॉल्यूशन है वो काफ़ी हद तक कम हुआ है, तो आगे इसको कैसे सस्टेन, सस्टेन रखना है, ठीक है, उसके लिए मैनेजमेंट स्ट्रैटेजी बनाना।
अगला क्वेश्चन, हाल ही में ढोले खबरों में है, यह क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी माउंटेन वॉल्फ। ये आप मैप में देख सकते हो ढोले, इसके कई सारे नाम हैं, Asian wild dog, Asiatic wild dog, Indian wild dog, whistling dog भी बोलते हैं, रेड डॉग और माउंटेन वॉल्फ भी, ठीक है। और अगर टाइगर के बाद जो यह लार्ज कार्निवोरस है और यह IUCN की जो लिस्ट है उसके अंदर यह एंडेंजर्ड में आता है, ठीक है। आइए इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। एक पेपर था जिसका टाइटल था strategic road map for conservation the endangered dhole sawn alpine in India. मतलब इस टाइटल का जो पेपर था उसका टाइटल यह था कि एक स्ट्रैटेजी बनाना, ठीक है, जिसमें ये जो ढोले सोन अल्पाइन है इंडिया में, ठीक है, उनको कंजर्व कैसे किया जाए, इस चीज़ के लिए स्ट्रैटेजी बनाना, जो कि कई सारे इंस्टीट्यूट थे, जो आप देख सकते हो यहाँ पे कई सारे इंस्टीट्यूट ने मिलकर यह पेपर तैयार किया था। और अभी यह न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि कर्नाटका, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दी है, मतलब काफ़ी अच्छे तरीके से कंजर्व किए हैं इस एंडेंजर्ड ढोले को इंडिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में उपराष्ट्रपति ने पिंगली वेंक पिंगली वेंकैया को उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि दी है, वह कौन थे? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, वह फ्रीडम फाइटर थे। ये आप देख सकते हो, वह फ्रीडम फाइटर और designer of our national flag, हमारा जो नेशनल फ्लैग है उनको उसको डिज़ाइन किया था इन्होंने ही, ठीक है। अभी उनकी जो बर्थ एनिवर्सरी पर वाइस प्रेसिडेंट एम वेंकैया नायडू ने उनको सम्मान किया, सम्मानित किया है, ठीक है। आइए उनके बारे में थोड़ा सा जानते हैं पिंगली वेंकैया के बारे में। यह जो है वह फ्रीडम फाइटर थे और इन्होंने इंडियन नेशनल जो हमारा फ्लैग है उसको डिज़ाइन किया था, ठीक है। अब इनकी कुछ इन्फॉर्मेशन है कि कब ये पैदा हुए थे, 1876 में, जब जब अफ्रीका के अंदर जो एंग्लो वॉर बार हुआ था तब यह ब्रिटिश आर्मी में सोल्जर थे और यह साउथ अफ्रीका गए थे इस वॉर में पार्टिसिपेशन के लिए, ठीक है। अब नेशनल फ्लैग के कुछ इवोल्यूशन के बारे में जानते हैं। इन्होंने जब फ्लैग के बारे में बताया था, ठीक है, तब इन्होंने सैफरॉन और ग्रीन कलर के फ्लैग के बारे में बताया था। उसके बाद उसमें जो बीच में एक व्हील और जो थर्ड कलर जो था वाइट कलर, वो बाद में सजेशन के बाद ऐड हुआ, जो कि व्हील था वह लाला हंसराज के द्वारा सजेस्ट किया गया था कि बीच में एक जो एक स्पिनिंग व्हील के बारे में इनके द्वारा सजेस्ट किया गया था, जबकि गांधी जी के द्वारा सजेस्ट किया गया था वाइट कलर फॉर पीस। और जो जो हमारा नेशनल फ्लैग था वह 1931 में जब आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस का कराची अधिवेशन हुआ था उस टाइम पर इसे अडॉप्ट किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में कमल रानी वरुण का निधन हो गया, वह कौन थी? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, वह पॉलिटिशियन थी। ये आप देख सकते हैं, ठीक है। आ, ये मतलब कोरोना वायरस की वजह से इनका निधन हो गया। यह उत्तर प्रदेश जो सरकार है उसमें कैबिनेट मिनिस्टर थी, ठीक है। कमल रानी जो कि एक एमएलए थी घाटमपुर कानपुर से, और यह मेंबर भी रह चुकी हैं पार्लियामेंट, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थी लोकसभा में दो बार। और इसी के साथ अमर सिंह जो कि फॉर्मर समाजवादी पार्टी के लीडर थे, उनका भी निधन हो गया है सिंगापुर में। और रिवीजन आंसर्स जो कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछे थे उसके आंसर्स। हाल ही में स्टॉकवेयर समाचारों में है, यह क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, सॉफ्टवेयर और स्पाईवेयर। और अब हम एक अगस्त के रिवीजन के जो आंसर्स हैं उनको देखते हैं। आप सभी ने आंसर किए और ठीक किए। पहला क्वेश्चन, क्या ब्राज़ील होस्ट कर रहा है छठा ब्रिक्स एनवायरमेंटल मिनिस्ट्री मीटिंग? ये गलत है क्योंकि रशिया होस्ट कर रहा है। Iran has conducted the great project fourteen military exercise, ये ठीक है। अगला, ग्रामोदय विकास योजना जो है वह मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा लॉन्च की गई है, यह गलत है क्योंकि यह मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के द्वारा लॉन्च की गई है। अगला question, DIET has developed Ashray, ये बिल्कुल ठीक है कि डाइट ने ही डेवलप किया है Ashray, defence institute advance technology के द्वारा ही तैयार किया गया आश्रय। और आप सभी के लिए रिवीजन क्वेश्चन, हाल ही में वन कंट्री टू सिस्टम का सिद्धांत खबरों में है, यह किन देशों के संदर्भ में है? आप इसका आंसर प्लीज़ कमेंट बॉक्स में दीजिए। और आप सभी के लिए दो अगस्त के रिवीजन क्वेश्चन, पहला question, ISRO has launched a Mars 2020 perseverance rover mission. आप बताइए कि इसरो ने लॉन्च किया है Mars 2020 perseverance rover mission. अगला क्वेश्चन है कि according to the sample registration system 2018 report UP has highest fertility rate in India. आप बताएंगे कि सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम 2018 की रिपोर्ट के अनुसार क्या यूपी जो है वह देश का ऐसा हाईएस्ट फर्टिलिटी रेट मतलब यूपी में ही है। अगला क्वेश्चन, वर्ल्ड का लार्जेस्ट फ्यूजन रिएक्टर जिसका नाम है आईटीईआर, क्या यह रशिया में लोकेटेड है? अगला, विद्यार्थी विज्ञान मंथन, क्या यह मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा लॉन्च किया गया है? आप सभी इसके आंसर प्लीज़ कमेंट बॉक्स में दीजिए। इसी के साथ आज का डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। अगर आपको हमारा current affairs पसंद आता है तो प्लीज़ उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.